बेटा आपका जो मिड टर्म एग्जाम होने वाला है वो सेम इसी पैटर्न पर होगा जैसा यहाँ पर कराया जा रहा है। टाइम लगेंगे तीन घंटे, मैक्सिमम मार्क्स है अस्सी। ये जो क्वेश्चंस हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं। हो सकता है कि अगर ये क्वेश्चंस आप कर लें तो आपके कम से कम चालीस नंबर आ जाएं अस्सी में से। ज़्यादा तो आ ही सकते हैं बट कम से कम चालीस ज़रूर आएगा। करके आइएगा, फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके कितने नंबर आ रहे हैं। हर बार की तरह क्वेश्चन पेपर में उनतालीस सवाल होंगे पांच सेक्शन में। पहले सेक्शन में बीस सवाल एक एक नंबर के होंगे, दूसरे सेक्शन में छः सवाल दो दो नंबर के होंगे, तीसरे सेक्शन में सात सवाल तीन तीन नंबर के होंगे, चौथे सेक्शन में तीन सवाल पाँच पाँच नंबर के, पांचवें में तीन सवाल चार चार नंबर के। ऑब्जेक्टिव टाइप यानी ये होते हैं एमसीक्यू बेस्ड, जिसमें चार एसर्शन रीजन के सवाल होते हैं, और ये होते हैं केस स्टडी बेस्ड, जिसके अंदर आपको एक केस स्टडी दी होती है और उसके नीचे दिए गए सवालों को करना है। ज़रूरी नहीं है कि केस स्टडी से डायरेक्ट सवाल हो, बट उसकी थीम यानी कंसेप्ट एक बड़ा जैसा ही होता है। तो चलिए अब सवाल को करते हैं जिसके लिए हम बहुत एक्साइटेड हैं। जब फेरस सल्फेट को हीट किया जाता है तो जो उसमें पानी होती है, नमी होती है, वह निकल जाती है, फिर उसका कलर चेंज हो जाता है। तो कलर जो चेंज होता है वो वाइट में चेंज होता है। जिंक सिल्वर नाइट्रेट के साथ रिएक्शन करके क्या करता है बेटा, देखो जिंक इसके साथ जब रिएक्शन करेगा तो सिल्वर को रिप्लेस करके खुद वहां पहुंच जाएगा, यानी विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगी। इनमें से कौन सा गंध सूचक है, मतलब किसी अम्ल में या एसिड बेस में मिलाने पे उसमें से कोई गंध आती है जिससे पहचान होती है, तो ये है अनियन। आप तो जानते ही हैं कि जब सलाद के अंदर यानी अनियन के ऊपर हम सिरका डालते हैं सलाद बनाने के लिए तो उसमें से एक गंध आती है, तो ये बताता है कि इस पे एसिड डाला गया है। आप सभी जानते हैं कि आयरन के ऊपर जिंक की कोटिंग करी जाती है उसकी लाइफ को बढ़ाने के लिए, उसको जंग से बचाने के लिए। तो इस प्रक्रिया को हम कहते हैं गैल्वेनाइजेशन यशद लेपन। यहाँ पर आयनिक प्रॉपर्टी पूछी गई है एक कंपाउंड की, जो है आयनिक कंपाउंड जो होते हैं वो सॉल्यूबल इन वाटर होते हैं, तो जल में घुलनशील होते हैं। कुछ ऐसी मांसपेशियां होती हैं, मसल्स होती हैं जो स्टमक से नीचे या फिर वेस्ट को शरीर से बाहर निकालने में हेल्प करती हैं, कंट्रोल करती हैं, तो इनको हम कहते हैं स्पिंक्टर मसल, अवरोधनी पेशी। इसमें से कौन सी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है एक्सक्रीशन के बारे में? गलत वाले को छांटना है, यानी इन तीन चारों में से एक गलत है उसको छांटना है। तो इसका आंसर है डी, जहां कहा गया है कि लाइसोसोम के अंदर वेस्ट को स्टोर किया जाता है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। न्यूरॉन का वह पार्ट जो सूचना को प्राप्त करता है, इंफॉर्मेशंस को लेता है, उसे हम कहते हैं डेंड्राइट। डी। कुछ इस तरीके का डायग्राम होता है।
इसमें ये जो पार्ट है ना, ये इंफॉर्मेशन को रिसीव करता है। इसे हम कहते हैं डेंड्राइट्स या द्रुमिका। पत्तियों के मुरझाने का कौन सा पादप हार्मोन यानी प्लांट हार्मोन है? ये है एब्सिसिक एसिड डी। एक रिफ्लेक्टिंग मिरर के सेंटर को हम क्या कहते हैं? ये तो बड़ा आसान हो गया, इसे हम पोल या ध्रुव कहते हैं। किसी एक पेशेंट के टीथ को डेंटिस्ट जो है वो किस मिरर से देखता है? तो डेंटिस्ट मिरर कहते हैं। ये जो मिरर है ये है कॉन्केव मिरर। पूछा गया है कि हमारी आंखों में हमारी जो इमेज बनती है वो कहाँ बनती है? तो ये रेटिना पे बनती है, हमारा एक नेचुरल स्क्रीन है। एक ट्रायंगुलर प्रिज्म में ये जो एंगल है इसको किस से दर्शाया जाता है? इसको हम डी से दर्शाते हैं, एंगल ऑफ डेविएशन। हमारी आंखों का दूर का पॉइंट क्या होता है? दूर का पॉइंट होता है अनंत, आंसर है डी, इन्फिनिटी। ये चार ऑर्गेनिज्म हैं, इनके बेस पे हमें एक फूड चैन बनानी है और उसकी सीक्वेंस बनानी है। तो फूड चैन में सबसे पहले आएगा ग्रास। कई बच्चे इसी में टिक लगा के चले जाते हैं, जबकि ऑप्शन हमारे ये ए बी सी डी है, ठीक है। तो ग्रास सबसे पहले आएगा, यानी डी हो सकता है या सी हो सकता है। ग्रास को खाने वाला ग्रास हॉपर, यानी फोर के बाद सेकंड, फोर के बाद सेकंड यहाँ भी है, यहाँ भी है। ग्रास हॉपर को खाने वाला फ्रॉग, सेकंड के बाद one, four second one, four second one, तो आंसर डी सी हो जाएगा, डी नहीं होगा, ठीक है। इनमें से कौन सा इकोसिस्टम कृत्रिम पारितंत्र मानव द्वारा बनाया गया है? आंसर है डी, गार्डन हम खुद बनाते हैं, बाकी ये सब नेचुरल हैं, ओशियन, फॉरेस्ट और डेजर्ट। अब सत्रह से ऊपर वाले जो सवाल है ना, उनके ऑप्शंस यहाँ दिए हैं असर्शन रीजन के, तो नीचे हमें पढ़ना है, फिर ऑप्शंस को आके आंसर करना है। भाई दांतों का टूटना, दांतों में कैविटी होना तब होता है जब 5.5 से एसिडिक पीएच कम हो जाए। यह इसलिए होता है क्योंकि बैक्टीरिया उसको जो फूड फंसा है उसको खाते हैं और वहाँ पर अम्ल बनाते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी सही है, ये भी सही है और ये इसको एक्सप्लेन भी कर रहा है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, सेवनटीन्थ का ए। यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दे रखी है ना, ये उल्टा कर दिया इन्होंने। श्रिंक तब होता है जब ऊपर हो ऐसा, तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट गलत है और ये स्टेटमेंट सही है जिसमें opening of closing of stomata guard cells के ऊपर निर्भर करती है जो पानी के ऊपर नियंत्रित रहता है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। जो शुगर लेवल होता है इस पे एड्रेनल ग्लैंड का कोई वर्क नहीं है, तो ये स्टेटमेंट गलत है। जैसे ही हमें पता लगा कि ए स्टेटमेंट गलत है तो यहाँ पर हमारा आंसर डी तुरंत हो जाएगा। कैसे करा मैंने, आप मुझे बता सकते हैं कमेंट करके। मैंने देखा यहाँ पर कि ए फॉल्स सिर्फ एक ही स्टेटमेंट में है, तो इसको देखते ही मैंने डी लगा दिया क्योंकि एक गलत है, पता लग गया मुझे। किसी अवतल लेंस या कॉन्केव लेंस की पावर एक डायप्टर होगी अगर एक मीटर उसकी फोकस दूरी है तो।
तो ये स्टेटमेंट सही है। कॉन्केव लेंस जिसका फोकल लेंथ बहुत कम है वो ज़्यादा प्रकाश को अपसारित करेगा, तो ये स्टेटमेंट भी सही है, बट ऊपर वाले से कोई मतलब नहीं है नीचे वाले का, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी। इस रिएक्शन में हमें ये बताना है कि कौन सी चीज़ उपचयित और अपचयित हो रही है, यानी ऑक्सीडाइज और रिड्यूस हो रही है, उसके साथ साथ उपचायक और अपचायक भी बताने हैं। तो यहाँ पर मैं पहले आपको बता दूं कि ऑक्सीडाइज कौन हो रहा है और रिड्यूस कौन हो रहा है। उपचयित को हम कहते हैं ऑक्सीडाइज, अपचयित को हम कहते हैं रिड्यूस्ड, और इसको हम कहते हैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट और इसको हम कहते हैं रिड्यूसिंग एजेंट। अब इसके हिसाब से मैं यहाँ पर कोड लिख दूंगा। ऑक्सीडाइज हो रहा है यहाँ पर हमारा H2, ये ऑक्सीडाइज हो रहा है, CuO जो होगा वो रिड्यूस हो रहा होगा, और जो ऑक्सीडाइज होता है, जो ऑक्सीडाइज होता है वो ही रिड्यूसिंग एजेंट होता है। तो रिड्यूसिंग एजेंट भी ये है और जो रिड्यूस होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो यहाँ मैंने आपको कोड लिखकर बता दिए, आप थोड़ा सा रुकिएगा और इस कोड को ध्यान में रख के करिएगा। पूछा गया है मैलिएबिलिटी और डक्टिलिटी की मीनिंग और कौन से दो मेटल्स हैं जो सबसे ज़्यादा मैलिएबल हैं। तो आपके घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं इंग्लिश मीडियम हिंदी मीडियम दोनों में मैं आपको मैलिएबिलिटी डक्टिलिटी की डेफिनेशन बता रहा हूँ और जो मेटल्स मेलिएबल हैं उनके यहाँ पर उदाहरण भी दे रहा हूँ। इसके बाद कहा गया है कि कैल्शियम की टैबलेट जो है वो पानी में फ्लोट करने लग जाती हैं, तैरने लग जाती हैं, इसका क्या कारण है? तो पानी में तैरने का कारण ये है कि जैसे ही कैल्शियम वाटर से रिएक्ट करता है तो हाइड्रोजन गैस बनती है। ये हाइड्रोजन गैस उस टैबलेट के ऊपर एक लेयर बना देती है और उसको हल्का कर देती है, यानी बलून की तरह यह पानी के ऊपर तैरने लग जाता है, जिसकी रिएक्शन यहाँ पर दे रखी है। भाई ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का किस तरीके से संवहन होता है मनुष्य के अंदर? सो, ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट करने के लिए हमारे पास एक पिगमेंट है जिसे हम कहते हैं हीमोग्लोबिन, और कार्बन डाइऑक्साइड के लिए यह पानी के अंदर यानी ब्लड प्लाज्मा के अंदर घुलकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाता है। तो ये इंग्लिश में और ये हिंदी में आपको कोई कठिनाई नहीं है, मैंने बहुत अच्छे से समझाया है, लिखा है। ट्वेंटी फोर्थ ये है कि नर्व इम्पल्स एनिमल मसल पर जब जाती हैं तो क्या होता है? तो जब भी एनिमल मसल्स या मनुष्य के मसल के ऊपर एक नर्व मैसेज पहुंचाती है कि भाई आपको करना क्या है, तो जैसे ही मसल के ऊपर इंफॉर्मेशन पहुंचती है मसल जो है वो सिकुड़ जाती है। जैसे ये हाथ है तो यहाँ की मसल सिकुड़ती है तो आप हाथ को दूर कर लेते हो। तो यह कार्य होता है मसल्स के पास जब इंफॉर्मेशन लेके आते हैं। यहाँ हमें दे रखा है अवतल लेंस या कॉन्केव लेंस, जिसकी यू और वी हमें दिया हुआ है। अब हमें इसका मैग्निफिकेशन निकालना है। मैग्निफिकेशन का मतलब फॉर्मूला हमें पता ही है, m equal to V upon U. तो पहले मैं v और u लिख लेता हूँ। सबसे पहले तो आपको लिखना है कि लेंस कौन सा है, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ कॉन्केव लेंस, हिंदी वाले बच्चों के लिए अवतल लेंस, अवतल लेंस, ठीक है। इसके बाद u और v, u जो है वो दे रखा है माइनस थर्टी सेंटीमीटर, देखो ये दे रखा है ना u ten minus thirty centimetre, v है माइनस टेन सेंटीमीटर। दोनों ही मिरर, ये जो लेंस है इसके सामने है, पीछे नहीं है, सामने है, इसलिए माइनस का साइन लगाया है। फॉर्मूला आता है m equal to V upon U, तो यहाँ पर v हो जाएगा minus ten upon minus thirty, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा वन अपॉन थ्री माइनस में, minus one upon three, minus minus तो कट ही गया तो माइनस नहीं आएगा, तो आ जाएगा आपका वन अपॉन थ्री। तो वन अपॉन थ्री को फाइनली करेंगे तो आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री। अब प्लस लिखना यहाँ पे ज़रूरत होती है क्योंकि जो इमेज बन रही है वो बन रही है आपकी वर्चुअल एंड इरेक्ट। तो यहाँ पर मैंने इसको कर दिया, दो नंबर का सवाल है, आसान था। अब चलते हैं छब्बीसवें सवाल पे। इससे पहले मैं इसको मिटा दूं ताकि आप अच्छे से पढ़ पाएँ कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। पूछा गया है कि जब आप छत पर होते हैं और नीचे आते हैं डिम लाइट में, यानी ब्राइट लाइट से डिम लाइट में आते हैं, तो आपको वस्तुओं को देखने में थोड़ा सा समय लगता है, एक दो सेकंड लगते हैं। ऐसा क्यों होता है? सो बात यह है कि जब आप ऊपर होते हैं तो आपकी आयरिस सिकुड़ी हुई होती हैं, सिकुड़ी हुई होती हैं ताकि कम प्रकाश जाए, आप आसानी से चीज़ों को देख लें। और जब आप नीचे आते हैं तो यह आयरिस धीरे धीरे नॉर्मल होती हैं, यानी रिलैक्स होती हैं, तब आपको नीचे की चीज़ें दिख पाती हैं। तो ये थोड़ा सा समय जो लगता है, इस कारण से हमें नीचे आते वक्त तुरंत सारी चीज़ें नहीं दिखती अच्छे से। तो यहाँ से आप आंसर नोट कर सकते हैं। पूछा गया है डिस्पर्जन किसे कहते हैं और इससे क्या होता है, इसका क्या रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। तो ये है आपकी डिस्पर्जन की डेफिनेशन। इस डिस्पर्जन के कारण से जो वाइट लाइट है, सफ़ेद प्रकाश है, वो विभिन्न रंगों में टूट जाता है और हमें इंद्रधनुष देखने को मिलता है। डिफरेंट कलर में इंद्रधनुष देखने को मिलता है बारिश के बाद। हमें तीन तरह की डिकम्पोजिशन रिएक्शन या वियोजन अभिक्रिया लिखनी है और उसका इक्वेशन भी लिखना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल में से एक है जो पक्का रिपीट होगा। तो ये है हमारी तीन तरह की रिएक्शंस, जिसके एक एक एग्जाम्पल भी मैंने आपको लिख कर दिए हैं। अब आ गया आपका चैप्टर सेकंड का सवाल, केमिकल नेम और फॉर्मूला लिखना है बेकिंग सोडा का। तो यहाँ लिखा है मैंने केमिकल नेम और उसका फॉर्मूला। अब पूछा गया है इसके दो इस्तेमाल, तो मैंने यहाँ पर बहुत सारे इस्तेमाल लिख दिए इसके, जितने मुझे लगे कि मैं लिख देता हूँ, कोई सा भी लिखेंगे सही होगा, तो आप लिख लीजिएगा। पूछा गया है कि बेकिंग सोडा से बेकिंग पाउडर कैसे बनाया जाता है।
तो जब भी बेकिंग सोडा में हम कोई एसिड मिलाते हैं, खाने वाला एसिड मिलाते हैं, तो वह बेकिंग सोडा में कन्वर्ट हो जाता है। पूछा गया है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन किसे कहते हैं। हमें फॉर्मूला लिखना है कॉपर सल्फेट का और वॉशिंग सोडा का। तो किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर जब पानी ऐड हो जाता है, उसके अणुओं के साथ पानी ऐड हो जाता है, तो उसे हम कहते हैं वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। यहाँ पर मैंने आपको फॉर्मूला दे दिया कॉपर सल्फेट का और वॉशिंग सोडा का। अब पूछा गया है कि जिप्सम से प्लास्टर ऑफ पेरिस कैसे बनता है। तो जब जिप्सम को हम हीट करते हैं 120 से 180 डिग्री सेल्सियस पे, तो बनता है हमारा POP, plaster of Paris. भाई आर्टरीज और वेन्स यानी धमनी और शिरा में हमें अंतर बताइए। तो आर्टरीज ये रही, वेन्स ये रही, इसका हिंदी मीडियम यहाँ पर है। ये बहुत बार ये क्वेश्चन जो है ना वो पिछली बार बोर्ड के एग्जाम से लिया गया है। जो पिछली बार बोर्ड का एग्जाम हुआ था वहाँ से ये डायरेक्ट क्वेश्चन लिया गया है। कहा गया है कि राघव किचन में जाता है, उसने गलती से गर्म कुकर को छू दिया या चीज़ को छू दिया और तुरंत ही हाथ पीछे आ गया। तो उसकी मदर ने उसको समझाया कि ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। तो आपको उसका रास्ता बताना है कि ये किस तरीके से एक्शन हुआ है। इस एक्शन को हम कहते हैं रिफ्लेक्स एक्शन। ये तभी होता है जब हम किसी ऐसी चीज़ को जो हमें नुकसान पहुंचाए उसको सेंस करते हैं, तो यह इंफॉर्मेशन स्पाइनल कॉर्ड तक जाती है, ये न्यूरॉन्स उस इंफॉर्मेशन को वापस मसल तक लेके आती हैं और मसल तुरंत ही एक्ट करके आपके हाथ को पीछे की तरफ खींच लेती हैं। तो यहाँ पर ये हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में स्टेप वाइज मैंने लिखा है आपको बड़ी मेहनत करके। रिफ्लेक्स एक्शन भी रिपीट होते हैं एग्जाम्स में, तो ये इंग्लिश में ये हिंदी में कर लीजिए। यहाँ पूछा गया है Snell's law of refraction, Snell के प्रकाश के अपवर्तन का नियम। तो ये है स्नेल्स के प्रकाश के परिवर्तन का नियम। अब आगे एक न्यूमेरिकल दे रखा है। इस न्यूमेरिकल में पूछा गया है कि बेंजीन के अंदर लाइट की स्पीड कितनी होगी। तो हमें पता है कि जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो हमें दे रखा है डेढ़ मार्क, डेढ़ मतलब इसको हाफ ऐसे भी लिख सकते हैं। और स्पीड ऑफ लाइट होती है थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। जैसे ही हम ये लिख देते हैं तो हाफ मार्क तो हमें यहीं मिल जाते हैं। उसके बाद ये फॉर्मूला हाफ मार्क यहाँ मिल जाते हैं। इस फॉर्मूले में डाल के हमें सॉल्व करना है। जब सॉल्व करेंगे तो हमारा जो आ जाएगा वेलोसिटी वो आ जाएगा टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। अब हमें डायग्राम्स बनाने हैं इन दो। ये जो डायग्राम्स हैं इसकी वीडियो मैंने डाली है, बहुत ध्यान से मैंने समझाया है। यहाँ आई बटन में लगा भी देता हूँ। मायोपिया के अच्छे डायग्राम्स देखो, मैं यहाँ पर है ये मायोपिया। ये ऑब्जेक्ट जब दूर था या फिर मायोपिक थी तो यहाँ पर ऐसे इमेज बन रही थी, लेकिन जब ऑब्जेक्ट नज़दीक आता है तो मायोपिक आई अपना काम दिखाती है, वो इसको यहाँ पर बनाने लग जाती है और करेक्शन के लिए हमें इस लेंस की ज़रूरत होती है। तो सिर्फ ये डायग्राम ड्रॉ करने को कहा गया था। पूछा गया है कि जो पेस्टिसाइड्स या जो कीटनाशक हम खेतों में यूज़ करते हैं वह किस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर आके नुकसान पहुंचाते हैं। ये भी आपका बोर्ड का सवाल ही है। जो भी हम कीटनाशक यूज़ करते हैं वो बारिश से धुलकर मट्टी में जाते हैं, कुछ तो नदी तालाबों में जाते हैं और वहाँ के जो जीव हैं उनको नुकसान पहुँचाते हैं। वहाँ की जो मछलियाँ हैं, वहाँ जो पानी में रहने वाले जीव हैं वो इसको खाते हैं और नुकसान पहुँचाते हैं। दूसरी बात, ये जो केमिकल्स हैं वो नॉन बायोडिग्रेडेबल हैं, मतलब आसानी से गलते नहीं हैं। यह शरीर के अंदर हमारी मांसपेशियों में या दूसरे जीवों की मांसपेशियों में स्थगित रहते हैं, रुके रहते हैं। इस कारण से इस प्रोसेस को हम कहते हैं बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन। हिंदी वर्जन इसका यहाँ है, इसको हम कहते हैं जैविक वृद्धि। मुझे आप कमेंट करके बताइएगा कि क्या ये जो सीट जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, इस सीट को मैं यहाँ कमेंट बॉक्स में पिन कर दूँ ताकि आंसर्स आप आसानी से देख लेंगे। अब है सेक्शन डी। यहाँ पर एक एक एलिमेंट या एक एक एटम का नाम लिखना है, एलिमेंट का नाम लिखना है जो पूछा गया है। एक ऐसा मेटल जिसकी डेंसिटी और मेल्टिंग पॉइंट कम रहता है, तो यहाँ पर लिखा है मैंने सोडियम, पोटेशियम, लिथियम, इनमें से कोई एक ही लिखना है। दूसरा है metal that melts easily at room temperature. Room temperature पे सीजियम या गैलियम अपनी हथेली में रखेंगे तो वो मेल्ट होने लग जाते हैं। नॉन मेटल जो कंबशन यानी आग लगने के लिए, दहन के लिए ज़रूरी है, वो है हमारा ऑक्सीजन। बिना ऑक्सीजन के आग नहीं लगेगी। इसके बाद है non metal that exist in liquid state. एक ऐसा नॉन मेटल जो लिक्विड में रहता है वो है ब्रोमीन। एक ऐसा नॉन मेटल जो कार्बन का भाई है, वो सबसे हार्डेस्ट है, सबसे टफ मटेरियल है धरती पर, वो है हमारा डायमंड, हीरा। अब देखो ये सवाल आसान थे, अब यहाँ जो सवाल होगा ना ये थोड़ा टफ होगा ऊपर वाले से, बट और में है, बच्चे सोचते हैं वहाँ ज़्यादा है, इधर कम है, कम वाले वो करते हैं। कॉपर के टुकड़ों को जिंक सल्फेट में डालने पर क्या होगा? भाई कॉपर जो है ना वो कम रिएक्टिव है, जिंक ज़्यादा रिएक्टिव है, तो जिंक सल्फेट, सल्फेट को छोड़ेगा नहीं और कॉपर उसको भेद नहीं पाएगा, उसको हटा नहीं पाएगा। तो यहाँ पर अभिक्रियाशीलता यानी रिएक्टिविटी सीरीज की बात आ गई। जो आयनिक कंपाउंड होते हैं ना, आयनिक यौगिक, वो ठोस में बिजली को प्रवाहित नहीं करते, लेकिन जब पानी में डाल दिया जाएगा तो प्रवाहन बढ़ जाता है। क्यों? कहा गया है कि आयनिक कंपाउंड ठोस अवस्था में आयंस नहीं बनाते, वो स्ट्रांग होते हैं और उनके बीच में जो ट्रांसफ़र ऑफ चार्जेस है वो नहीं हो पाता क्योंकि आयंस नहीं है। लेकिन जैसे ही हम पानी में डालते हैं तो आयंस बनते हैं और विद्युत का संचालन होने लग जाता है। एक अल्कली रेड लिटमस को ब्लू में क्यों कन्वर्ट करता है?
अल्कली होता है बेसिक मेटल ऑक्साइड और बेस जो होते हैं वो रेड को ब्लू में कन्वर्ट करते हैं, रेड लिटमस यानी लाल लिटमस को नीले लिटमस में कन्वर्ट करते हैं। पैंतीसवां सवाल पूछा गया है कि ह्यूमन बॉडी के सेंट्रल नर्वस सिस्टम में कौन-कौन से अंग आते हैं। तो जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में अंग आते हैं वो है मस्तिष्क और रीढ़ की हड्डी, brain and spinal cord. Write any two activity of possible because of cerebellum. Cerebellum के कारण से, अनुमस्तिष्क के कारण से क्या-क्या एक्टिविटी पॉसिबल है। तो ये दो पॉसिबल एक्टिविटी यहाँ पर दो क्या तीन चार लिख दिए मैंने, आप कोई भी दो याद कर लीजिए। फोर ब्रेन जो है ना वो मेन थिंकिंग पार्ट होता है हमारे मस्तिष्क का। इसके अलावा अग्र मस्तिष्क यानी फोर ब्रेन के और फंक्शंस बताइए। तो यहाँ है इनके फंक्शंस जो उससे अधिक हैं वो यहाँ, जैसे भूख लगना, नियंत्रण करना, ये सब इसके अंदर आता है। और पार्ट में पूछा गया है कि पिट्यूटरी और एड्रिनल ग्लैंड से कौन-कौन से हार्मोन्स स्रावित होते हैं। तो यहाँ पर लिख दिया मैंने ग्रोथ हार्मोन और एड्रेनालिन, ये पिट्यूटरी से और ये एड्रिनल से। इसके बाद पूछा गया है थायरॉक्सिन हार्मोन का फंक्शन क्या होगा जब ये अधिक हो जाए। तो थायरॉक्सिन हार्मोन हमारे बैलेंस, हमारे मेटाबॉलिक बैलेंस को बनाए रखता है, हमारे ग्रोथ को ध्यान देता है। अगर यह कम हो जाए या ज़्यादा हो जाए तो हमें नुकसान होता है, वेट लॉस होने लग जाता है जब ये इसकी मात्रा अधिक होने लग जाए तो। बॉयज़ और गर्ल में प्यूबर्टी के एज में कौन से ग्लैंड से कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है इस अवस्था में। तो बॉयज़ में टेस्टिस से रिलीज होता है टेस्टोस्टेरोन, गर्ल्स में ओवरी से रिलीज होता है एस्ट्रोजन। और आप बिल्कुल भी बहुत बार कह दिया मैंने, हिंदी में भी यहाँ लिखा हुआ है मैंने सारी चीज़ें। अब रे डायग्राम के बहुत सारे सवाल आ गए। देखो यहाँ भी पूछा गया है रे डायग्राम। अब देखो ये टू एफ वन पे है ऑब्जेक्ट और यहाँ ऑप्टिकल इन्फिनिटी और ऑप्टिकल सेंटर पे कहीं पे भी है, तो उसका डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूँ। ये रहा, ये आपकी एनसीईआरटी से ही मैंने कॉपी करके यहाँ लगाया है। रे डायग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट हो रहे हैं इसके हिसाब से। तो अब ये है आपका न्यूमेरिकल जिसमें दे रखा है कॉन्वेक्स लेंस, फोकल लेंथ ये है और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यानी यू है ये। आपसे पूछा गया है इमेज यानी वी, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको। तो आंसर है लिखने से पहले हम लिखेंगे गिवन क्या है। तो ये चीज़ें हमारे पास गिवन थी यू वी एफ। अब फॉर्मूला हमें लिखकर इसको सॉल्व करना है। लेंस फॉर्मूला को बात करें तो लेंस फॉर्मूला होता है one upon F equal to one upon V minus one upon U. Minus इस एस से याद रखना, एस से सब्ट्रैक्शन होता है, यानी ये है हमारा फॉर्मूला।
अब जल्दी से इसके अंदर पुट करते हैं वैल्यूज़ को। हमें निकालना है v, तो v को पहले इधर कर लेते हैं, one upon v equal to one upon f plus one upon u। तो वन अपॉन एफ मतलब one upon ten plus one upon u मतलब माइनस फोर्टी, तो ये हो जाएगा one upon ten minus one upon forty. इसका हम सॉल्यूशन करेंगे तो ये आ जाएगा फोर्टी एल सी एम, ये हो जाएगा फोर माइनस वन यानी थ्री बाय फोर्टी। ठीक है, ये वन अपॉन वी है, ध्यान रखना ये वन अपॉन वी है। वी क्या हो जाएगा फोर्टी बाय थ्री, तो फोर्टी बाय थ्री करेंगे तो आ जाएगा हमारा थर्टीन पॉइंट थ्री, किस में दे रखा था सेंटीमीटर में, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा फाइनली। तो ऐसे करना होता है। सबसे पहला है कि आप लिखना सीखो कि कैसे लिखा जाएगा। मैं न्यूमेरिकल की वीडियो लेके आऊँगा, इसको सब्सक्राइब कर लीजिए तभी आपको वो मिल पाएगी। इसके और पार्ट में इसके विपरीत लेंस कॉन्केव लेंस की बात करी गई है, मतलब अवतल लेंस। दिया गया है आपको radius of curvature, image distance और मैग्निफिकेशन पोजीशन ऑफ ऑब्जेक्ट भी पूछा गया है। तो ये सबसे अच्छा सवाल है जिसमें थोड़ा टाइम लगेगा, आइए करते हैं। सबसे पहला काम होता है कि लिखना कि किस चीज़ की बात हो रही थी। तो मैं यहाँ लिखता हूँ आपको कॉन्केव लेंस की बात हो रही थी। रेडियस दे रखा था हमें minus thirty centimetre. F focal length क्या होता है माइनस थर्टी बाई टू, उसका आधा, ये हो जाएगा माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। इसके बाद वी दे रखा था हमें माइनस टेन सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना था, हमें निकालना पड़ेगा यू, और यू निकालने के बाद निकालना पड़ेगा हमें मैग्निफिकेशन। तो आइए करते हैं। सबसे पहले लिखते हैं हमें लेंस फॉर्मूला। तो लेंस फॉर्मूला मैंने अभी लिखा था, lens formula one upon F equal to one upon V minus one upon U. U minus क्यों आया, क्योंकि लेंस में होता है एस सब्ट्रैक्शन। तो इसको पहले हम कर देते हैं ब्रैकेट में ताकि हमारे टीचर्स को दिखे और वो नंबर तुरंत दें। वन अपॉन यू निकालना है तो वन अपॉन यू इधर आ जाएगा तो वो हो जाएगा one upon V minus one upon F. तो वन अपॉन वी मतलब वन अपॉन माइनस टेन, ये रहा माइनस टेन, और माइनस एफ यानी minus one by minus fifteen. तो ये हो जाएगा हमारा एलसीएम लेने पे पंद्रह और दस का तीस, तो ये हो जाएगा तीन माइनस तीन, और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये पंद्रह दूनी टू, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस वन बाय थर्टी, यानी वन अपॉन यू जो है वो है माइनस वन बाय थर्टी। तो फाइनली हमारा यू जो होगा वो आ जाएगा माइनस थर्टी।
U equal to minus thirty centimetre, ठीक है। अब हमारे पास u भी हो गया और v भी हो गया, तो अब हम निकालेंगे magnification, m equal to v upon u। तो हमें v ऊपर से देखना पड़ेगा, ये जो v था दिया था माइनस टेन सेंटीमीटर, तो यहाँ लिखेंगे हम माइनस टेन और u दे रखा है माइनस थर्टी, इसको हम कह देंगे कैंसिल, यह जाएगा वन अपॉन थ्री, इसका मतलब होता है ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। और पॉजिटिव आएगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बन रही होगी, तो पॉजिटिव आएगा, तो ये हमारा इसका आंसर आ जाएगा मैग्निफिकेशन, और ये आ जाएगा हमारा u। घबराना नहीं है, मैं एक एक क्वेश्चन को अच्छे से करके दिखाऊंगा आपको, चिंता ना करें। अब इसमें कहा गया है रे डायग्राम ड्रॉ करने को। अब ये है इसका रे डायग्राम जो एनसीईआरटी से मैंने आपको पेस्ट किया है। अब आगे हम आखिरी सेक्शन पे, ये बहुत ही आसान सी एक्टिविटी दे रखी है। यहाँ पर ए बी सी करके डिफरेंट केमिकल्स ले लिए हमने, ठीक है। अब सवाल केमिकल के नाम दे दिए गए हैं और सवाल पूछे गए हैं। ये बहुत आसान है, देखने में बहुत बड़ा लग रहा है, बच्चे इसको करते नहीं है। Which of the following test tube have samples P H seven? भाई पी एच सेवन का मतलब एसिड होगा, तो ये एसिड है, ये एसिड है और लेमन जूस में एसिड है, यानी ए सी डी जो होगा वो एसिड होगा, तो ये फर्स्ट का आंसर हो जाएगा ए सी डी। तो ए सी डी वाले क्या है, एसिड है। दूसरा है which test tube have basic, भाई ए सी डी में क्या है, एसिड है, तो जो बच जाएंगे वो होंगे बी एंड एफ, तो बी एंड एफ में बेसिक है। इसके बाद पूछा गया है when stung by honey bee, भाई हनी बी ने स्टंग कर दिया तो इनमें से आप किस चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, उसकी जो आग है, उसकी जो पॉइजन है, उसको रिफ्यूज़ करने के लिए, उसको कम करने के लिए। तो यहाँ पर जो आंसर बताया मैंने वो यहाँ लिख भी रखे हैं, ठीक है। हम यूज़ करेंगे सोडियम बाइकार्बोनेट का, जो एफ वाले में रखा हुआ है, एफ टेस्ट ट्यूब में रखा हुआ है। इसके बाद आपका सवाल है और में टेस्ट ट्यूब ए और बी को आपस में मिलाया गया और उसका पीएच टेस्ट किया गया, तो उसका पीएच क्या है और क्यों। तो हमें ये पता है कि टेस्ट ट्यूब ए में था हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये बी में था, दोनों को मिलाया तो बन गया सॉल्ट। इस रिएक्शन को हम कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, और सॉल्ट का जो पीएच होता है वो होता है सेवन। यहाँ दे रखा है एक पैराग्राफ जिसे पढ़ना है, फिर आंसर देना है। सुरभि एक बोटेनिकल गार्डन में जाती है अपने दोस्तों के साथ। उसने कुछ ऑब्जर्व किया, उसने देखा कि पत्तों के ऊपर कुछ बूंदें थी पानी की, और जो ट्रंक था यानी जो, अ, मोटा तना था उसके ऊपर कुछ स्टिकी चीज़ें, गम्स बाहर निकल रहे थे, और कहीं पे स्टेम कट हो गया है तो वहाँ से भी नई कोपलें या नई पत्तियाँ आ रही थी। तो इस ऑब्जर्वेशन को देख के अब हमें आंसर देने हैं। What are the gaseous waste excreted by plants? भाई प्लांट्स में कौन-कौन सा गैस अपशिष्ट बाहर निकलता है? तो पौधों में जो मुख्य अपशिष्ट बाहर निकलता है वो होता है ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। पत्तियां पतझड़ के समय पे गिर जाती हैं एक प्लांट से, इससे क्या फ़ायदा है?
तो यहाँ लिख रखा है कि पत्तियों में ना वेस्ट इकट्ठा हो जाता है, वो बाद में गिर जाती हैं ताकि वेस्ट पौधों से बाहर निकल जाए। जल पौधों के लिए उपयोगी होता है, फिर भी यह उत्सर्जन की प्रक्रिया से बाहर निकाला जाता है, क्यों? तो पौधों में ना एक प्रोसेस होती है जिसे कहते हैं वाष्पोत्सर्जन या ट्रांसपिरेशन। जो भी अधिक पानी होता है वो बाहर निकाल दिया जाता है इस प्रोसेस के द्वारा। अब यहाँ पर आपको दे रखी है एक एक्टिविटी। ऋत्विक अपने फादर के साथ गया है बाहर घूमने, और जब वो सुबह मॉर्निंग वॉक करने गया तो उसके फादर ने उसे बताया कि जो सूर्य हम देख रहे हैं ये अभी दो मिनट पहले हमें दिख रहा है, एक्चुअल में ये अभी अर्थ के निचले साइड पर ही है, दो मिनट पहले ये दिख रहा है हमें ऊपर की तरफ। तो ऐसा क्यों है, यह भी उसके पापा ने उसे समझाया अच्छे से। अब हमें पूछा गया है कि उसके पापा ने उसको क्या समझाया, क्या एक्सप्लेन किया, किस फिनोमिना के बारे में बताया। तो ये आसान सा फिनोमिना है जिसे हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। ये जो सवाल था why does can root also help in excretion in plants, भाई पौधों की जड़ें एक्सक्रीशन करती हैं? तो बिल्कुल बिल्कुल करती हैं, इसका आंसर यहाँ लिख रखा है। दूसरा है what happens to sun disc at time of sunrise and sunset. भाई सन का डिस्क यानी सन की पोजीशन क्या होती है सनराइज और सनसेट पे? तो बिल्कुल ही फ्लैट होता है वो, यहाँ पर फ्लैट दिख रहा होता है आपको। इसके बाद है why does early sunrise happens. Sunrise दो मिनट पहले और सूर्यास्त दो मिनट बाद तक क्यों दिखाई देता है हमें सूरज? इसका जो मुख्य कारण है वो यहाँ पर आपको दे रखा है पॉइंट नंबर सी में। होता यह है कि जो देख रहा होता है व्यक्ति उसको एटमॉस्फेरिक या वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण से जो एक्चुअल पोजीशन है उससे ऊपर उसको दिखाई दे रहा होता है। क्या जो स्टार्स की पोजीशन है वो इसी फिनोमिना से बताई जा सकती है? तो हम वो सेम फिनोमिना यहाँ पर बताएंगे जिसे हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक रिफ्रैक्शन। तो यहाँ पर ये फिनोमिना लिखा है और इसकी हिंदी मीनिंग यहाँ पर लिखी हुई है। मैंने बहुत सारा कंटेंट लिखा है आपको समझाने के लिए इंग्लिश और हिंदी मीडियम में, समय भी लगाया है। आप कहेंगे कमेंट तो मैं इसको यहाँ पर कमेंट बॉक्स में पिन कर दूंगा, आप इस आंसर सीट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, दोस्तों को शेयर करें ताकि वो भी जाने कि मैं इतनी डिटेल में इसको अच्छे से पढ़ा रहा हूँ। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।